नमस्कार, आप देख रहे हैं Chaupal Samachar. Chaupal Samachar की हर खबर समाज पर करती है। सर, आज मैं इस खबर को आपको दिखाने जा रहा हूं। ये खबर भी समाज से जुड़ी है और संबंधित है आर्मी रिक्रूटमेंट रैली की तैयारी कर रहे युवाओं से। आप दर्शकों में यदि आप अभ्यर्थी हैं और सी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब भी ये खबर आपके लिए है। अगर आप रैली का इंतजार कर रहे हैं तब भी ये खबर आपके लिए है। यदि आपके मन में यह प्रश्न है कि रैली कब होने वाली है, सी एग्जाम कब होने वाला है, तो मैं आपको आज बताने वाला हूं कि कब होगा एग्जाम और कब होगी भर्ती रैली। सबसे पहले मैं बात करूंगा उन बातों पर जिससे मैं कि आपने देखा होगा कि सोशल media पर बहुत सारे न्यूज़पेपर की कटिंग घूम रहे हैं और आपने उससे कटिंग के माध्यम से ये भी पूछा है Chaupal Samachar में कि भर्ती कब होने वाली है और कैसे इन चीज़ों से निपटा जाए कि क्या ये सही है कि क्या ये गलत है। मैं उसी पर आज बात कर रहा हूं और मैं आप दर्शकों को पुनः ये बात कहना चाहता हूं कि सबसे पहले आप जो मैं मेरे सामने आप देख रहे हैं कि ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट है। ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट में आपको बता दूं कि कोई भी सूचना जो आती है वो ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट से, खासकर ओपन रैली को लेकर जो सूचनाएं आती है वो ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट पर होती ही होती है। उसके लिए नोटिफिकेशन आता है कब रैली होने वाली है, कब एग्जाम होने वाला है, और उसी नोटिफिकेशन को हम लोग आधार बनाकर आप तक बातें पहुंचाते हैं। कुछ ऐसी जानकारी होती है जो एआरओ के माध्यम से आती है, वो भी जानकारी जिला प्रशासन के माध्यम से या संबंधित अधिकारी के माध्यम से जब Chaupal Samachar को आती है तो हम आप तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं। अब रही बातें कि ऐसी जो जानकारी आप लोगों के बीच में घूम रही है कि रैली अब होगी, कोई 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 बता दे रहा है, कोई कोई बता रहा है, तो इस तरह की समस्याओं से निपटने के लिए वो आप जरूर समझ लें कि ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट, संबंधित अधिकारी पदाधिकारी और ट्रस्टेड जो चैनल हैं जो जिस पर आप भरोसा करते हैं, या ऐसे समाचार पत्र जहां पर की सूचनाएं प्रॉपर बेहतर छपती है, तो उन चीज़ों को लेकर ध्यान रखें। अभी सीधे सीधे मैं बता दूं कि आर्मी रैली को लेकर जो बच्चे इंतजार कर रहे हैं उनके लिए मैं ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट से ही सीधे बता दे रहा हूं कि यदि आप इस वेबसाइट पर जाएंगे तो आसानी से आप यहां पर सबसे पहले अगर आप होम पर ही जाएंगे तो यहां पर आपको रैली के नोटिफिकेशन का यहां पर लिंक दिखेगा। आप उसको क्लिक करें और नोटिफिकेशन में देखिए यहां पर जो है वही पुराना नोटिफिकेशन अभी आपको दिख रहा है। सबसे पहली बात। दूसरी बात, यदि आप और देखना चाहते हैं कि आपके एआरओ में कोई रैली आने वाली है कि नहीं, तो यहाँ पर यह रैली का प्रोग्राम है, उस पर भी आप क्लिक कर देख सकते हैं। जहाँ जिस भी एआरओ से संबंध आप रखते हैं उस एआरओ के जो राज्य हैं आप वहाँ पर सेलेक्ट करें। जैसे आप अपने बिहार के, के लिए मैं यहाँ पर क्लिक किया अभी उसके बाद हम यहाँ बिहार के लिए अगर हम देख रहे हैं कि मुजफ्फरपुर की बात अगर हम अगर कर रहे हैं तो यहाँ पर हम मुजफ्फरपुर को सिलेक्ट करेंगे और ये सर्च बटन को क्लिक करेंगे। बहुत ही आसान है और इसमें आप जब यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख रहे हैं कि नो रिकॉर्ड फाउंड। तो इस तरह की जो बातें हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर, ये सीधी सीधी जानकारी मैं आप तक दे रहा हूँ और इसमें कहीं से कोई आ, कोई आ, आ, दिक्कत नहीं हो सकती है, क्योंकि ये ऑनलाइन अभी हम देख रहे हैं, एकदम करंट सिचुएशन है, यही अभी हम देख रहे हैं। सुबह के आठ बज के तैंतालीस मिनट हुए हैं, मतलब एट फोर्टी थ्री में हम अभी आपको देख रहे हैं और ये एक मार्च है आज। तो आपको मैं आज आज बता दूं कि जिस तरह से सूचनाएं आप लोगों के बीच घूम रही है, आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि हम उन सूचनाओं को सिर्फ उस तरह से दूसरे को फॉरवर्ड न कर दें जिससे कि और लोगों में अफवाह फैले। तो इस बातों का ध्यान रखें, बेहतर सूचना बेहतर जानकारी को ही फॉरवर्ड करें। अगर आप कोई भी जानबूझकर इस तरह की सूचनाओं को आगे फॉरवर्ड करते हैं तो समझ ले आप पर भी कार्रवाई होगी। ऐसा नहीं होगा कि आप कहीं से जो सूचना आ रही है सिर्फ उसी पर होती है, ये बात आप ध्यान रखें। अगर अगर और बेहतर जानना है तो Chaupal Samachar से भी जुड़ें, साथ ही साथ एक्सपर्ट लोगों से भी जो सोशल media के जो जानकार हैं, जो कानून के ज्ञाता हैं, उनसे भी आप मिलें कि आपके फॉरवर्ड करने पर क्या आपको पनिशमेंट मिलेगा। तो इस तरह से जरूर सावधान रहें, अफवाहों से बचें। अभी तक भर्ती रैली को लेकर कोई सूचना नहीं आई है Chaupal Samachar के पास। अगर कोई जानकारी आपके पास भी हो, बेहतर जानकारी हो, ऑथेंटिक जानकारी हो, Chaupal Samachar को भी आप शेयर कर सकते हैं। साथ ही साथ ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट से जरूर जुड़ जाएं, मैं ये कहूंगा, और Chaupal Samachar से जुड़ जाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, Facebook पेज पर भी हमें लाइक कर लें, instagram पर भी आप हमें फॉलो कर लें। हम सब मिलकर बेहतर समाज बनाने को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, तो इसमें आपका सहयोग बहुत ही प्रशंसनीय होगा। जुड़ जाए Chaupal Samachar के व्हाट्सएप नंबर से भी आप जुड़ सकते हैं, नंबर है six two zero six six one double zero six zero. हम सब मिलकर बेहतर काम कर रहे हैं, बेहतर करेंगे और समाज को बेहतर बनाएंगे। एक बात और है कि आर्मी भर्ती रैली को लेकर बहुत सारे जो युवा, खासकर गांव का नाम से जो युवा तैयारी करते हैं, उनके पास पहले से ही बहुत सारे लोग अप्रोच करते रहते हैं कि हम आपकी मदद करेंगे, हम आपकी मदद करेंगे। तो इसको ध्यान रखें, कोई भी आपकी मदद नहीं कर सकता है। आपका जो स्ट्रेंथ है, आपकी जो मजबूती है, आपकी जो योग्यता है, वही आपको आर्मी भर्ती रैली में मदद देने वाली है। तो इसी अपने ही भरोसे आप तैयारी रखें, किसी की मदद ना लें, ना ही किसी के बहलावे फुसलावे में आए, नहीं तो आपका करियर तबाह हो सकता है। तो दलालों से सावधान रहें, अपनी तैयारी बनाकर रखें, चूंकि रैली आने ही वाली है। हो सकता है कि जब भी नोटिफिकेशन आ जाए तो उसमें आपको अपना दिखाना पड़ेगा परफॉर्मेंस। तो तैयारी बनाकर रखें, फिजिकल फिटनेस की तैयारी रखें, सी एग्जाम की तैयारी रखें, वो आपका दायित्व है। लेकिन अभी तक कोई सूचना नहीं आई है। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं हूं Abhishek Anand, Chaupal Samachar के लिए धन्यवाद।